हेलो फ्रेंट्स, विल्कम टो मैं चैनल, आज मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ हमारा टेरिस गार्डन, जो बहुत ही छोटा है बट बहुत ज़ादा प्यारा है, जिसे मेरे हस्बन ने बहुत ही ज़ादा महनत से, बहुत ही ज़ादा प्यार से बनाया है, और उन चीजों से जो इजिली घर में अबलेबल होते हैं, या फिर जो वेस्ट होता है, तो मैं पहले आपको सारे गार्डन का व्यू दिखाऊंगी, और उसकी बाद इसके लिए बेट कैसे तयार किया जाता है, कम मिट्टी, किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट के साथ, वो मैं आपकी साथ करूँगी, यह है बंदा गुबी, इसके हमने बीजे डाले थे, बीजे डालकर उसके बाद इसके पौदे उगाए है, और इसमें बिल्कुल भी पेस्टिसाइट्स का यूस नहीं हुआ है, जो भी इसके लिए हम लोग खाद यूस करते हैं, वो घर से जो वेस्ट निकलता ह जो चोटे हैं बट एक पौदे में अरौंड 15-16 शिम्ला मेश लगते हैं, अब आगे यहां पे कुलर का जो पुराना बॉक्स था उसमें अद्रक और यहां पे टमाडर की बीजे डले हुए, यह थर्मा कुल का बॉक्स है, और यह जो कुलर का पुराना वाला बॉक्स होता ह जिसमें हम पानी डालते हैं, वो खराब होके लीक होने लगा था, उसको हमने योज किया है, अब आगी यह हैं बैगन के पौदे, आप देख सकते हैं, यह कितने सुन्दर दिख रहे हैं और कितने जादा लगे हैं, मैं आपको थोड़ा पास से दिखा देती हूँ, एक पौ खादम ने यूज किया है, वो किचन वैस से बना हुआ खादी यूज किया है, मैं आपको एक बैगन पास से दिखा रहे हूँ, और इसमें कीडे भी बिल्कुल नहीं लगे हैं, और इनका साइज भी बहुत अच्छा है, और बहुत ही ज़्यादा एक्ट्रेक्टिव लग र हुआ है, और आगे मैं आपको दिखाती हूँ, आगे और भी बहुत ज़्यादा पौदे है, अब यह हो गया बैगन का, इसके आगे और यह है बॉल साइट, लास्ट में हमने उपर कुछ रस्या भी बांदी है, यहाँ पे जो बेल वाले पौदे होते हैं, उनको लगाते है जैसे लौकी है, करेला है, सेमी है, लौकी लगा था, उसको हमने निकाल दिया है, निकालके अभी तुरई और करेले के बीच ड़ले हुए हैं, और यहाँ पे आगे, जिसे की मैंने पहले दिखाया था, बंदागुबी है, बंदागुबी बहुती अच्छे से फले हैं, इसमें दुसरे पौदे डालेंगे, अब आपको बंदागुबी काटके भी दिखा देते हैं, क्योंकि यह हो गया है, इसके अलाबा फुल गोबी भी है, जो आगे हैं, मैं आपको दिखा दोंगी, और हमने कुछ हर्प्स के भी पौदे लगा है, जो नीचे है, नीचे में जस्ट कीचन से लगकर, जो वाशिंग प्लेस है, वहाँ पर भी स्पेस है, तो वहाँ पर भी हमने वेस्ट, ड्रम, वेस्ट अप उनका यूज़ करके, उसमें जिसे की तेश पत्ता है, करिया पत्ती, पुदेना, धनिया पत्ती, इन सारे पौदों को लगाया है, अब यह पौदे लगाने के लिए यह बेट सी नहीं, हमने बोरो का भी यूज़ किया है, जैसे कि आप देख सकते हैं, यह बोरे में बंदा गोबी लगा हुआ है, बोरे में मिट्टी डालके बंदा गोबी और बैगन के पौदे भी लगाया है, उनमें भी काफी अच्छे से लिएर किया जाता है, तो यह थर्माकुल के कुछ बॉक्स है, इसके पहले भी हमने बेट्स बनाए हैं, वो व्यू में मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं, यहां पर यह बेट बना हुआ है, यह बना हुआ है, उसके बाद हमने इसमें पौदे लगा हैं, अभी अब नए बेट्स हम लगा रहे हैं, तो उसके लिए यह थर्माकुल के बॉक्स है, उसके बाद इसमें यह गार्डन वेस्ट डाल रहे है, गार्डन में से जितना भी वेस्टेज निकलता है, चाहे वो किसी पौदे के पत्ते हो, घास हो, तो यह जो है, यह या किचन से जो भी कच्रा निकलता है, फेकना कुछ भी नहीं है, उसको फिर से हमें यूज करना है, गार्डन से जो भी कच्रा निकलता है, वो दुबारा गार्डन में ही यूज करना है, इस तरीके से मिट्टी भी कम लगती है, और चेट पे जादा वेटेज भी नहीं आत और kitchen से जो भी कछ्रा निकलता हैं चाहे वो प्याच का छिल्का हो टमाटर का छिल्का हो उसको collect करके उसका हम लोग खात बना सकते हैं मैं kitchen से जितना भी वेस्टेज निकलता है उन सबको निकाल कर एक बटेट में collect करती हो उसके बाद हमने एक compost bean बनाया है वो भी घर के waste चीजों से बनाया है फिर उसमें डाल के खाथ बनाते है वो मैं आपके साथ next वीडियो में जरूर शेयर करूँगी अब इस तरीके से garden waste डालने के बाद इसके ओपर हम लोग डालेंगे लकड़ी का बुरादा जो wooden work होता है कारपेंटर का जो shop होता है वहाँ easily available होता है तो वहां से ये लकड़ी का बुरादा लाए है तो इसको भी around 20% हम लोग इसके ओपर बिचा देंगे तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें डालने से मिट्टी बहुत कम लगती है जैसे कि मैंने पहले भी बता है मिट्टी only 30% use होता है तो इसमें जितना डालना था डाल दिये हैं और बाकी का यहां पर डाल रहे हैं डालने के बाद जैसे इसको अच्छे से फैला लेंगे उसके दिखाऊंगे तो वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा तो इसको इस तरीके से फैला कर फैलाने के बाद और मिट्टी और खाट डालने के बाद इसको पाच दिन तक ऐसे रहने देना है अगर पाच दिन तक रहने देंगे तो बेट बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा लोग उगाते हैं और कुछ लोग ऐसा लगता है कि मिट्टी में उगाने से उसमें फल या सबजी फूल बहुत अच्छे से कम महनत में उपते हैं बट ऐसा कुछ नहीं है हम लोग टेरिस के ऊपर भी कम महनत में और वेस्ट चीजों से बहुत अच्छे से गाडनिंग कर सकते ह हमने अपना यह जो टेरिस गार्डन है इसी तरीके से वेस्ट चीजों से ही बनाया है और साइड में जो इटे का आपको बैट दिक रहा है वो भी घर में कुछ वेस्ट इटे पड़े हुए थे और कुछ टाइल्स के पत्थर थे तो टाइल्स के पत्थर हमने नीचे डाल दिय नीचे डालने के बाद उसके उपर इटो से बैट बनाया है बैट बनाने के बाद बैट भी का इसी तरीके से तैयार कियाให जिसे की हमारा जो छट है उसका अच्छे से यूज भी होगा हमने छट पर ही नीचे बालकनी में और कीचन के साइड में जो बॉशिंग प्लेस है वहाँ पर भी हमने छोटे-छोटे टब बोरे लगाकर काफी सारे पौदे लगाए इसके अलाबा ड्रम्स को कटिंग करके हमने कुछ ब आपको नेक्स वीडियो में दिखाऊंगी नीचे जो पौदे है वो भी बहुत अच्छे है तेजपता, पुदीना, मुनगा और कुछ हाप्स भी है उनका में अलग से वीडियो बना के आपको दिखाऊंगी अब दिखाऊंगी तो बहुत लंबा हो जाएगा अब यह जो है और सिफ पाच दिन पुराने मैं आपको नजदिक से दिखा रहे हूँ अब यह थोड़े से छोटे है और यह जो ड्रम्स है ड्रम्स में बड़े पौदे है उसके नीचे जो स्पेस है उसमें हमने छोटे पौदे डाले है और आगी जो दिख रहा है वो निम्बू का है और कोचे के पत्ते है तो इस तरीके से हम लोग छट के उपर भी बहुत अच्छे से वेजटेबल्स उगा सकते है यह मूली के पौदे है यह वनविक पुराने है तो यह वीडियो आपके साथ शेर करने का एक इंडेंशन है कि हम लोग छट पे और वेस चीजों से भी बहुत अ